बिहार सरकार के अलब संख्यक मंत्री जमा खान ने समाजिक सोहर्द का बड़ा संदेश दिया है महाश्यवरात्री के मौके पर जमा खान महादेव की पूजा अर्चुना की अल्प संख्यक कल्यान मंत्री जमाख खान ने ललाट पर चंदन और गले में रुद्राक्ष की माला धारन कर भायचारी का संदेश दिया धार्मी केक्ता और भायचारी का संदेश देने के जमाख खान के इस कदम की चोतरफा चर्चा हो रही है कैमूर से लेकर पूरे बिहार में अल्प संख्यक मंत्री जमाख खान के इस कदम की चोतरफा तारीफ हो रही है वही अल्प संख्यक मंत्री जमाख खान ने कहा कि वो कैमूर के बेटे हैं और 18 साल के लंबे संखर्ष के बाद समाज के हर वर्ग ने उन्हें समर्थन दिया है इसलिए वो भाईचारी का संदेश दे कर समाजी के एकता को कायम रखना चौहते हैं जमाख खान ने बताया कि जनता के आशिरवात की वज़से ही उन्होंने मुकाम हासिल किया है इसलिए वो कैमूर के बेटे के तौर पर अपना करतव्य निभा रहे हैं जमाख खान ने कहा कि तेवहार में अब हिंदू और मुस्लिम मिलकर तेवहार मनाएंगे तब ही भाईचारा कायम रहेगा में भाईचारा बना कर चले मैं आज तेवहार के लिए मैं पटना से चला जब मेरा सदन परसों है करने तयारी करने कोश्चन का लेकिन मैं आया मैं आकर मुहनियां प्रोग्राम दिया चंज मेसेज लिए के भायिचारा के लिएemics कोई भी तिवार होताइं भायिचारा के लिए आया हुआ है ninja इस condition को कैमूर में भी धूमधाम से महाश्यवरात्री का तेभार मनाया गया इसमें पूरे परंपरा और उस्ता से जमाख खान ने शामिल होकर समाज को बाटने वाली ताकत को करारा जबाब दिया है उम्मीद है कि जमाख खान ने जो संदेश दिया उसे समाज के सभी लोग दिल से अपनाएंगे पंजाब के स्री टीवी के लिए कैमूर से अजीद गुपता की रिपोर्ट